कभी Chipkali को नाचते देखा है? आओ तुम्हें दिखाता हूँ Chipkali कैसे नाचती है।
सॉरी डार्लिंग, रात घनी ज्यादा होगी।
जैसा कि आप सबको पता चल चुका होगा, अचानक से विंस मैकमैहन वापस आ गए और उन्होंने डिसीजन बनाया कि वो WWE को बेच देंगे। और इतना ही नहीं, उनके पीछे सबसे ज़्यादा जो पीछे पड़ा हुआ है वो है AEW का मालिक टोनी खान। वो काफ़ी ज़्यादा पीछे पड़े हैं कि कैसे भी WWE के साथ या तो वो मर्ज कर जाए, यानी कि AEW और WWE जुड़ जाए, या फिर वो उस कंपनी को खरीद ले ताकि उनका अच्छा खासा फ़ायदा हो जाए। तो लेकिन उनके हाथ में तो जाने नहीं वाला, क्योंकि न्यूज़ ये सामने काफ़ी ज़्यादा आई थी कि सऊदी अरेबिया को मतलब उन वहाँ पे जो कंपनीज़ हैं उनको विंस मैकमैहन ने WWE बेच दिया, बट बाद में पता चला कि वो फॉल्स न्यूज़ है। तो एक्चुअली चल क्या रहा है WWE के अंदर? जब से विंस मैकमैहन आए हैं उन्होंने बहुत मेजर कंट्रोल्स अपने हाथ में ले लिए हैं और हर चीज़ में अब वो कंट्रोल दिखा सकते हैं। और ये बात तो सच है कि वो कंपनी शायद बेचने भी वाले हैं, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज खड़ी हो चुकी हैं, जैसे कि Netflix, अमेजॉन, डिज्नी और भी बहुत सारी कंपनीज जो WWE को खरीदने के लिए तैयार बैठ चुकी हैं। और आखिर शायद WWE पता नहीं बिकने वाली है भी कि नहीं। ये सारी कंपनीज जो आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो वो बैठी हुई है WWE को खरीदने के लिए, और शायद मोस्ट प्रोबेबली सऊदी अरेबिया को ये हाथ मिल सकता है। और इतना ही नहीं, विंस मैकमैहन ने WWE के अंदर आते ही स्टेफनी मैकमैहन और ट्रिपल एच से बहुत सारे मेन कंट्रोल अपने हाथ में ले लिए हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा खुश तो Brock Lesnar होंगे, क्योंकि आप सबको पता ही होगा आज से नहीं भाई, बहुत टाइम से विंस मैकमैहन और Brock Lesnar बेस्ट फ्रेंड की तरह है, समझ लो। तो भाई जब उनको पता चला कि विंस मैकमैहन छोड़ चुके हैं WWE, तो काफ़ी ज़्यादा उदास हो गए Brock Lesnar और बहुत ही कम आ रहे थे वो शोज़ पे, शायद ही एक दो बार आए। लेकिन जब ब्रॉक को ये बात पता चले कि वापस से विंस मैकमैहन का रिटर्न हो चुका है WWE के अंदर, भाई वो बहुत ज़्यादा खुश हो चुके हैं, समझ लो। और उन्होंने खुद ही मैसेज दिया है विंस मैकमैहन को कि मतलब वो एक्साइटेड है आने के लिए और मतलब उनके आगे के जो मैचेस हैं वो विंस मैकमैहन ही बुक करें। तो भाई समझ लो Brock Lesnar भी काफ़ी खुश है WWE के इस डिसीजन से कि विंस मैकमैहन वापस आ चुके हैं। बट अंदर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं, क्योंकि ट्रिपल एच का जो क्रिएटिव कंट्रोल है उसमें से काफ़ी ज़्यादा पार्ट विंस मैकमैहन ने अपने हाथ में ले लिया है और वो सजेशन दे रहे हैं क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। और इवन स्टेफनी मैकमैहन के साथ तो और भी बुरा हो गया, उन्होंने अपने पोस्ट से तो हाथ धोया ही और उनके नी में इंजरी भी हो चुकी है। आप इस पिक्चर को देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर, उनकी नी में काफ़ी अच्छी खासी वाली समझ लो इंजरी हो गई है, जिसकी वजह से पूरा ऑपरेशन लग गया। और उन्होंने thank you करा ट्वीट करते हुए उनके डॉक्टर को, जिन्होंने इतना ज़्यादा मतलब सही तरीके से इतनी जल्दी उनको रिकवरी के लिए कर दिया। और लास्ट में उन्होंने ट्रिपल एच को भी thank you कहा कि मेरे अमेजिंग केयर गिवर के लिए। सो या वाइफ हस्बैंड वाली चीज़ें। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट उन्होंने ये हैशटैग यूज़ किया है कि रोड टू रिकवरी। सो या काफ़ी जल्दी वो रिकवर हो जाएंगी। और मैं भी बस मंदिर ही जा रहा हूँ भगवान से प्रे करने, क्योंकि स्टेफनी को कुछ नहीं होना चाहिए।
भैया ड्रू McIntyre तो अलग ही लेवल पे पहुंच चुके हैं, कुछ ज़्यादा ही उनको इंडिया से प्यार हो गया, पता नहीं क्या सीन है, मेरे को समझ नहीं आ रहा। काफ़ी टाइम से मैं देख रहा हूँ कि वो इंडियन क्रिकेट टीम पे काफ़ी कमेंट कर रहे हैं, इंडिया में घूमने आ रहे हैं। अभी जॉन अब्राहम से मिले थे और रिसेंटली उनका ऐड आया था सोनी टेन वन पे, मतलब WWE हिंदी वाला करके ऐसा उनका ऐड भी आया। और उसके बाद अभी रिसेंट में उन्होंने विराट कोहली के ऊपर फिर से कमेंट करा है। उन्होंने कहा है कि विराट कोहली सच में ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम है, मुझे लगता है कि शायद वो 50 ओडीआई को वो कंप्लीट करके वो तेंदुलकर से भी आगे निकल जाएगा। चलो वो तो ठीक है, लेकिन ड्रू McIntyre इतना इंडिया में क्यों परेशान है भाई? लगता है प्रमोशन वगैरह थोड़ा अपना करने के लिए। अ, मैंने सच तो नहीं बोल दिया, सॉरी सॉरी। पर क्या वापस से Charlotte Flair versus Ronda Rousey का एक और मैच होने वाला है? काफ़ी मज़ेदार रिप्लाई दिया Ronda Rousey ने इस चीज़ के ऊपर। देखो एक्चुअली कई बार हमने देखा है कि पहले रोंडा अटैक करती है, फिर शार्लेट अटैक कर देती है और एक दूसरे का टाइटल वो लेते हैं और फिर रीमैच हो जाता है। लेकिन स्मैकडाउन के अंदर हमने फिर से वही चीज़ देखी कि Ronda Rousey के ऊपर अटैक करा उन्होंने वापस आकर मैच के अंदर और शार्लेट फ्लेयर ने रिटर्न के साथ ही वापस उस टाइटल को अपने कंधे पर रख लिया। तो रोंडा से पूछा गया क्या वापस से आप उस मैच को लड़ने वाली हो, फिर से शार्लेट फ्लेयर के साथ मैच होगा? तो मुझ-, उन्होंने ये कहा है कि यार देखो सच कहूँ तो मैं पक चुकी हूँ, मेरे को वापस से शार्लेट के साथ मेरे को नहीं जाना, मैं थक चुकी हूँ उस मैच के साथ बार बार। तो इस बार मैं चाहती हूँ कि मैं टैग डिवीजन में जाऊँ, मतलब थोड़ा टैग टीम के अंदर भी मैं मतलब एक्सपीरियंस गेन करना चाहती हूँ, इसलिए अभी मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है वापस से शार्लेट के साथ लड़ने का। और मैं भी वीडियो यही ख़त्म कर रहा हूँ क्योंकि मैं थक गया।
लवड़ी।